Everyone, I am Surendra Mourya. आज के हमारे Excel की क्लास की ये सिक्सटीन सेशन है। इसके पहले हमने पंद्रह सेशन बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया हुआ है, जिसमें हमने Excel के काफ़ी सारे फॉर्मूलेज और काफ़ी सारे फंक्शन सीखे हुए हैं। तो आप उन्हें भी देखते चलिए ताकि Excel आपको बहुत अच्छे तरीके से आ जाए, ताकि आपको कोई भी ऑफिशियल वर्क करने में या फिर आपके पर्सनल जो वर्क होते हैं वो आपको करने में प्रॉब्लम ना आए। तो आज के हमारे इस क्लास में हम सीखने वाले हैं freeze panes के बारे में। ये क्या होते हैं, ये बहुत ही एक यूजफुल फंक्शन है। आइए देखते हैं ये क्या है और कैसे हम इसे कर सकते हैं। तो जैसे कि एक ये टेबल हमारे सामने है, टेबल मैंने बना के रखी हुई है। ये कुछ स्टूडेंट्स के नेम है और उनके यहाँ पे सब्जेक्ट लिखे हुए हैं और हम उसमें मान के चलते हैं कि हम इसमें डाटा एंट्री कर रहे हैं, हम उनके नंबर पुट कर रहे हैं और उनके टोटल मार्क्स हम यहाँ पे निकाल रहे हैं। अब होता क्या है कि हम जब Excel में हम काम करते हैं और हमने ये पूरी टेबल बना ली, हमने ये पूरी एक हेडिंग बनाई हुई है। अब हम मान के चलते हैं कि जैसे मैं इसमें डाटा इनपुट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे यहाँ पे लास्ट में आया और हम पुट करते करते देखिए जैसे मैं नीचे जा रहा हूँ, आप इस टॉप हेडिंग को देखिए, टॉप हेडिंग हट जा रही है। अब देखिए यहाँ पे आप, आप आपको यहाँ पे किसके नंबर पुट करने हैं आपको नहीं मालूम, ठीक है, क्योंकि टॉप हेडिंग आपको नहीं दिख रही है यहाँ पे। जब आपको टॉप हेडिंग दिखेगी तो आप आसानी से नंबर पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे आप इस फिफ्टींथ रो के नीचे जाते हैं, इस रो के आप नीचे जा रहे हैं तो ऑटोमेटिक जो टॉप हेडिंग है, टेबल की जो टॉप हेडिंग है वो हट जा रही है, जिससे आपको प्रॉब्लम आएगी डाटा को पुट करने में। तो यहाँ पे हमारी हेल्प करता है फ्रीज पेन। फ्रीज पेन क्या करेगा, ये जो अब आपकी जो टॉप रो है या फिर जिस जिस भी रो को आप फ्रीज करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ये इस सीट से नहीं हटे, आप फ्रीज पेन की मदद से ये कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रीज पेन हमें मिलेगा कहाँ पे, तो बाय डिफॉल्ट हम होम मेन्यू पे रहते हैं। आपको फ्रीज पेन करना है तो आपको व्यू में जाना पड़ेगा। व्यू में आप देखेंगे ये फ्रीज पेन ऑप्शन आ रहा है। ये फ्रीज पेन ऑप्शन क्या करता है, ये जो आपकी जो टेबल की जो मेन हेडिंग है या टेबल की जो टॉप रो है उसे फ्रीज कर देता है। आइए देखते हैं कैसे करेंगे। तो देखिए जैसे आप फ्रीज पेन पे ये एरो आ रहा है, इसमें क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन आ रहे हैं, freeze pane, freeze top row और फ्रीज फर्स्ट कॉलम। मतलब ये तीन प्रकार से आप फ्रीज कर सकते हैं। तो अभी जिस जिस प्रकार से हमारा जो डाटा है ये किस प्रकार से है, यहाँ पे जो टॉप में है ये इसकी मेन हेडिंग है, हम इसी के अकॉर्डिंग डाटा एंट्री कर रहे हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि जब भी मैं इस फिफ्टींथ रो के नीचे जाऊं तब भी ये हेडिंग नहीं हटनी चाहिए हमारे सामने से, क्योंकि तभी हम डाटा अच्छे से एंट्री कर पाएंगे। तो हम इसको फ्रीज पेन में जाते हैं और यहाँ पे फ्रीज टॉप रो इसमें हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। इसमें हमने क्लिक किया। अब ये जो हमारी जो टॉप रो है ये फ्रीज हो चुकी है। हमें पता कैसे चलेगा, तो मैं आता हूँ यहाँ पे फिफ्टींथ रो में। अब ऑटोमेटिक जैसे ही मैं नीचे जाता हूँ, देखिए आप नीचे जाते जा रहे हैं, आपके पास ये ट्वेंटी स्टूडेंट है, इनके आपने डाटा फीड कर लिए। अब आप जितना भी नीचे जाएंगे, आप अपने मतलब डाटा आप फीड करते जाइए, नीचे जाते जाएंगे तो देखिए टेबल आप नीचे जा रही, बट जो टॉप रो है ये यहाँ से नहीं हट रही है। तो आपको डाटा एंट्री करने में बहुत ईजी हो गया, क्योंकि आपको दिख रहा है कि आपको किस किस फील्ड में आप डाटा इनपुट कर रहे हैं, किस फील्ड में आप डाटा फिल कर रहे हैं। बड़े आराम से आप अपना डाटा फिल कर सकते हैं।
ठीक है, तो इस प्रकार से फ्रीज पेन क्या कर रहा है, आपकी मदद करता है आपके डाटा एंट्री में टॉप रो फ्रीज करके। ठीक है, यदि आपको हटाना है, आपको फ्रीज नहीं करना है, क्योंकि अभी आप टेबल के नीचे जा रहे हैं, देखिए टेबल ये नहीं हट रही क्योंकि फ्रीज हो चुकी है। यदि आपको अनफ्रीज करना है, हटाना है, तो आप यहीं पे अगेन ऑप्शन में जाएंगे। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है ना अनफ्रीज पेन्स, इसमें आप क्लिक करेंगे। अब देखिए ये जो फ्रीज था वो अनफ्रीज हो चुका है। आप नीचे जाएंगे, देखिए हट गई, जो टॉप में जो हेडिंग आ रही थी वो हट चुकी है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने अभी टॉप रो को आपने फ्रीज किया था। इसी प्रकार से यदि आपको फर्स्ट कॉलम, यदि हमारी टेबल ये अभी तो ये वर्टिकल टेबल है, यदि हमारी ये हॉरिजॉन्टल टेबल होती, ठीक है, यदि ये जो यहाँ पे नेम मैथ साइंस ये जो सब्जेक्ट यहाँ पे वर्टिकल में लिखे, यदि हॉरिजॉन्टल में लिखे होते तो फिर हम कौन सा इस्तेमाल करते ऑप्शन, फ्रीज फर्स्ट कॉलम। हम ये जो फर्स्ट कॉलम आ रहा है, ये जो फर्स्ट कॉलम है इसे ही फ्रीज कर देता। जिस प्रकार से अभी हम रो को फ्रीज कर रहे थे, यहाँ पे कॉलम में फ्रीज हो जाता। एक और ऑप्शन आ रहा फ्रीज, यहाँ पे फ्रीज पेन है ना, फ्रीज पेन यहाँ पे देखिए ये कैसा आ रहा है, जो फर्स्ट कॉलम है और जो फर्स्ट रो है, ठीक है, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम ये इसे फ्रीज कर देगा। यदि आप अब देखिए क्या होता है, कई बार हमारे सामने ऐसी प्रॉब्लम आती है या फिर हमारे सामने ऐसा ऐसा डाटा होता है, जैसे कि सामने आपके लिखा हुआ है कि जो हमारा जो फर्स्ट रो है इसमें ये तो हमारी मेन हेडिंग नहीं है, मेन हेडिंग जो हमारी फर्स्ट रो है ये हमारी मेन हेडिंग नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो हमारे स्कूल या कॉलेज का नाम लिखा हुआ है। अब यदि अब मगर यहाँ पे जो फ्रीज पेन में जो ऑप्शन आ रहा है ये सिर्फ फर्स्ट रो या फर्स्ट कॉलम के लिए आ रहा है, बट अभी यदि मैं फर्स्ट रो को यदि मैं फ्रीज कर दूं तो अब तो मेरा काम नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पे तो ये कॉलम ही नहीं है, मुझे तो ये सेकंड रो को फ्रीज करनी है, सेकंड रो के हिसाब से मुझे डाटा इनपुट करने हैं। तो यहाँ पे यदि मुझे ये करना है तो ये फिर हम कैसे करेंगे ये हम समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हमारे सामने एक और ऑप्शन आ रहा है freeze panes. नहीं, फर्स्ट रो हमने क्लियर कर लिया, फर्स्ट कॉलम हमने देख लिया। अभी freeze panes जो ऑप्शन है ये कैसे काम करता है, तो यहाँ पे देखिए ये रो और कॉलम में ये हाईलाइट करके दिखा रहा है। तो ये कैसे काम करता है, तो अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे मैं मेरा जो एक्टिव सेल है, ठीक है, ये मेरा एक्टिव सेल है जहाँ पे भी अभी मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, ये हमारा एक्टिव सेल है। तो ये किस प्रकार से डाटा को रीड करेगा, यदि मैं इस फ्रीज पेन को कर दूंगा, इस फ्रीज इस फ्रीज पेन को करेंगे तो ये जो भी हमारा एक्टिव सेल होगा, ठीक है, जैसे मुझे ये जो फर्स्ट रो है इसे मुझे फ्रीज करनी है, ठीक है, तो इसके ऊपर जो ये मेरा एक्टिव सेल है इसके ऊपर की जो भी रो है, इसके ऊपर के जितने भी रो है ये उसे फ्रीज कर देगा, और इसके जो इसके राइट हैंड साइड में जो कॉलम है ये उसे फ्रीज कर देगा। ठीक है, तो यदि मैं यहाँ पे रख के इसे फ्रीज करूँ, ठीक है, या फिर मैं यहाँ पे यहाँ पे यदि मैं रख के इसे फ्रीज करूंगा तो ये जो ऊपर के जो ये वाली रो है और ये जो फर्स्ट और सेकंड रो है ये फ्रीज हो जाएगी, और ये जो एक कॉलम आ रहा है ये भी फ्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो यदि मुझे ऐसा फ्रीज करना है तो मैं इस हम कैसे कर सकते हैं, हम यहाँ पे एक्टिव एक्टिव सेल मैंने इसको सेलेक्ट किया, फ्रीज पेन में जाएंगे और फ्रीज पेन को हम क्लिक कर देंगे। ठीक है, अब देखिए क्या हो रहा है, अब हम जब डाटा को इनपुट करेंगे, नीचे हम जा रहे हैं, देखिए अब क्या हो रहा है ना, ऊपर ऊपर के जो आपका जो फर्स्ट रो है जो सेकंड रो है वो भी हमारा क्या हो चुका है, फ्रीज हो चुका है।
ठीक है, तो इस प्रकार से यदि हमें मल्टीपल रो और कॉलम को यदि हमें फ्रीज करना है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, हम जहाँ पे हमारा माउस कर्सर है, जहाँ या फिर जहाँ पे भी हमें जिसको फ्रीज करना है वहाँ पे हम माउस पॉइंटर रखेंगे, उसे हम एक्टिव सेल बनाएँगे। हम इसे एक बार और कर लेते हैं, इसको मैं अनफ्रीज कर देता हूँ। मैं यहाँ पे माउस पॉइंटर हम रखते हैं और इसे हम फ्रीज पेन करते हैं, है ना। ये हमने फ्रीज पेन कर दिया। अब देखिए कितने कितने हमारे रो और कॉलम फ्रीज हो जाएँगे। मैं नीचे आता हूँ, देखिए क्या हो रहा है। आपकी जो यहाँ से ये इतना इतना जो सेगमेंट है ये आपका क्या हो चुका है, फ्रीज हो चुका है, क्योंकि एक्टिव सेल कौन सा था हमारा, ये ये वाला। ठीक है, तो ऊपर की जो रो है वो सारे फ्रीज हो गए और जो हमारे जो कॉलम थे वो भी सारे क्या हो रहे हैं, फ्रीज हो रहे हैं। तो इस प्रकार से यदि हमें अपने अनुसार कोई रो और कॉलम को फ्रीज करना है तो उसके लिए हमारे पास ऑप्शन है ये freeze panes ऑप्शन। ठीक है, अगेन मैं अनफ्रीज कर देता हूँ तो फिर सारा डाटा हमारे सामने आ, आ गया। ठीक, तो ये हम फ्रीज पेन हमने सीखा आज की हमारी क्लास में। फ्रीज पेन हमारी मदद करता है हमारे डाटा एंट्री में, जो टेबल हमारी बनी हुई है इसके कॉलम्स को या उसके रो को फ्रीज करके। ठीक है, तो आज की हमारी क्लास में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।